सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो फाइनली सैमसंग ने अपने एक और डिवाइस के लिए जो stable Android 12 based one UI 4.0 का अपडेट है वो रिलीज कर दिया है। अभी तक सैमसंग ने सिर्फ S21 सीरीज के लिए ही जो स्टेबल अपडेट है वो रिलीज कर दिया था, लेकिन अब फाइनली सैमसंग ने अपने एक और डिवाइस में जो स्टेबल अपडेट है Android 12 based one UI 4.0 का वो रिलीज करना स्टार्ट कर दिया है। तो पूरी जानकारी आज की इस वीडियो के अंदर मैं देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 80 लाइक, 80 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली सैमसंग ने जो stable Android 12 based OneUI 4.0 का अपडेट है वो Z Flip 3 के लिए रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया है। आपको पता ही है कि अक्टूबर के लास्ट में हमें जो बीटा अपडेट था सैमसंग Z Fold 3 और Z Flip 3 के लिए वो देखने को मिला था, और बीटा 1 बीटा 2 सैमसंग ने रिलीज किया है। और उसके बाद सैमसंग ने जो स्टेबल अपडेट है Z Flip 3 के लिए वो रिलीज कर दिया है। यह जो अपडेट है अभी आउट ऑफ इंडिया आया है, इंडिया में बहुत ही जल्द आने वाला है। इसके अलावा बात करें तो इस अपडेट में आपको लेटेस्ट दिसंबर का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है दोस्तों। तो ये एक स्टेबल अपडेट है, तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम्स हैं वो काफ़ी कम देखने को मिलने वाली है। कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ पर देखने को मिलेंगी जो कि आने वाले अपडेट्स में सैमसंग फिक्स करेगा, और बहुत ही जल्द और भी डिवाइसेस में हमें जो स्टेबल अपडेट है वो देखने को मिलने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।